Hello everyone, TikLES ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम projection of solid का थर्टींथ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए? क्वेश्चन रहेगा A cone base diameter 60 mm and axis length 70 mm is lying on the VP on one of its generator. Draw the projection of the cone when its axis is parallel to HP. तो क्वेश्चन में जो सॉलिड दिया है वो है cone जिसका base diameter 60 mm दिया है और जिसका हाइट 70 mm दिया है और ये cone का कोई भी एक जनरेटर VP में है, ऐसा क्वेश्चन में लिखा है और इसका प्रोजेक्शन ड्रॉ करने के लिए कहा है। projection of solid का कोई भी सॉल्यूशन ड्रॉ करते समय सबसे पहले true shape of base draw करना होता है। तो यहाँ पे जो cone है उसका बेस बनेगा एज अ सर्कल। तो true shape of base circle बनेगा ये कंफर्म है, लेकिन ये true shape of base draw कहां पे करना ये सबसे इंपॉर्टेंट है। It means HP में या वीपी में, it means x Y line के नीचे या ऊपर, वो सबसे पहले आपको समझना है। तो यहां पे हम ट्रू शेप ऑफ बेस जो सर्कुलर बेस है वो वीपी में बनाएंगे, it means x Y line के ऊपर। ऐसा क्यों? वो इसीलिए क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है cone has one of its generator on VP. अगर जनरेटर वीपी में रखना है ऐसे में ट्रू शेप ऑफ बेस भी पहले वीपी में ड्रॉ करना पड़ेगा। तो चलो फाइनली अब ड्रॉ करना शुरू करते हैं। सबसे पहले true shape of base, then true shape of solid, then वो सॉलिड को टिल्ट करके हम फ्रंट व्यू बनाएंगे और इस तरह से सॉल्यूशन कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहले हमने रेफरेंस लाइन ड्रॉ कर लिया है, it means x Y line, और अब ये एक्स वाई लाइन के ऊपर हम सर्कल बनाएंगे, it means true shape of base बनाएंगे। तो ये हमने कंपास में 60 mm का डायमीटर ले लिया है और ये हमने सर्कल बना लिए है। और अब ये सर्कल को हमें डिवाइड करना है। कितने पार्ट में डिवाइड करना ये पूरा चॉइस आपका है। आप चाहे तो 12 पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं या तो 8 पार्ट में। तो फिलहाल हम 8 पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। तो हमने सर्कल के सेंटर से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लिए और प्रोटेक्टर लेके हम यहाँ पे 45, 90, 45 ऐसे हमने ऊपर में 3 एंगल ले लिए हैं और यहाँ पे अंदर में ऐसे लाइंस ड्रॉ करके ये सर्कल को 8 पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। और अब यहाँ पे हमें नेमिंग देना है। तो नेमिंग में A dash, B dash, C dash, D dash इस तरह से आपको सर्कल के नेमिंग देना है और यहाँ पे डायमेंशन शो करना है और सेंटर का नाम ओ स्लैश पी। और अब यहाँ पे ट्रू शेप ऑफ बेस से सभी पॉइंट्स हमें वर्टिकली नीचे प्रोजेक्ट करना है क्योंकि हमें नीचे ट्रू शेप ऑफ सॉलिड यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे सॉलिड ड्रॉ करते समय हमें हाइट का लेंथ जो भी है वो शो करना होता है। तो एक्सिस का लेंथ है 70 mm, तो वो हमने ले लिया है। बेस को हमने रेफरेंस लाइन में रखा है और इस तरह से हमने नीचे एक ट्रायंगल बना दिए हैं। और अब नीचे हम पॉइंट्स देंगे। तो सबसे पहले ऊपर जो हमने ट्रू शेप ऑफ बेस बनाए थे उसमें हमने पहले डैश नहीं दिए थे, तो देखो हमने डैश दे दिए। और अब सभी पॉइंट्स को नीचे प्रोजेक्ट कर लिए। तो ये ए का प्रोजेक्टर पे ए नीचे आएगा, ये देखो ई डैश के प्रोजेक्टर पे नीचे ई, और फिर रिमेनिंग हमें नेमिंग देना है। Then B और एच नीचे आ रहा है, देखो बी और एच का प्रोजेक्टर, तो यहाँ पे हम एच स्लैश बी ऐसा देंगे। और ये बीच में जी P और सी तीनों एक ही लाइन में आ रहे हैं, तो यहाँ पे G slash P slash C इस तरह से हम यहाँ पे रिमेनिंग जो नेमिंग है वो भी दे देंगे। और यहाँ पे एक्सिस हम शो करेंगे और एक्सिस आपको line dot line dot line इस तरह से शो करना है और कुछ अंदर के जनरेटर्स है वो भी हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे और वो फेंट बनाएंगे। तो इस तरह से ये हम true shape of solid complete कर रहे हैं। इसमें हमने हाइट का लेंथ शो कर लिया है और अब हमें ये सॉलिड को टिल्ट करना है। सॉलिड को टिल्ट करते समय हमें जनरेटर वीपी में रखना है। तो ये देखो, ये हमने कंपास में जनरेटर का लेंथ ले लिए। देखो ये हमने राइट साइड का जनरेटर जो है OE, ये जनरेटर का हमने लेंथ कंपास में ले लिए और यहाँ कंपास में जो भी डिस्टेंस है ये हमने यहाँ एक्स वाई लाइन में कहीं पे भी रखे। और अब ये जो हमने यहाँ पे कट किए हैं, देखो ये OE का लेंथ हमने ये यहाँ पे रखे और ये जो लाइन है, जो लेंथ है, इसको हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे ताकि वो एक्सिस के ऊपर दिखाई दे। तो ये हमने यहाँ पे OE का लेंथ ये हम ड्रॉ करेंगे। और अब रिमेनिंग हमें जो सॉलिड है वो ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले हम A जो पॉइंट है वो हम मार्क करेंगे। तो देखो A कैसे मार्क होता है, तो ये OE हमने यहाँ पे मार्क कर लिए। कंपास ले लेंगे, कंपास में बेस का लेंथ ले लेंगे। देखो A से लेके E जो बेस है वो हमने कंपास में ले लिए। कंपास का सेंटर हम E पे रखेंगे, ये देखिए E पे रखे और एक बीच में एक आर्क बना देंगे। और अब O से लेके A का लेंथ, ये देखो लेफ्ट साइड का जो जनरेटर है OA, उसका लेंथ हमने कंपास में ले लिए और ये कंपास का सेंटर यहाँ पे देखो O पे हमने रखे और ये जो आर्क बनाए थे उसके ऊपर हम कट कर देंगे। तो ये हमें पॉइंट मिल गया A। और अब इसको हम ज्वाइन कर देंगे। तो इस तरह से ये देखो ये सॉलिड को हमने टिल्ट कर लिया है और अब बीच के सभी जो पॉइंट्स है वो हमें मार्क करना है। बेस के जितने भी पॉइंट्स हैं वो हमें मार्क करना है। तो ये हमने कंपास में ए से लेके ये देखो ये जो पॉइंट है यहां तक का हमने लेंथ ले लिए और ये सिमेट्रिकल है, आप आ, दोनों साइड में रख के मार्क कर सकते हैं। तो ये देखो ये हम मार्क कर रहे हैं, सभी पॉइंट्स को हम मार्क करेंगे और फिर सभी को ज्वाइन करेंगे और बीच में जो एक्सिस का जो पॉइंट है वो भी हम मार्क करेंगे, एक्सिस भी हम ड्रॉ करेंगे और पूरा एज it is ये जो सॉलिड है वो हमें ड्रॉ करना है। नेमिंग भी आप बिल्कुल वही देंगे तो चलेगा, आप चाहे तो नेमिंग चेंज भी कर सकते हैं। तो ये देखिए ये हम पूरा टिल्टेड सॉलिड हम ड्रॉ कर रहे हैं। हमने उसको इस तरह से टिल्ट किया है कि जनरेटर ऑन वीपी आ चुका है और अब नेमिंग हमने दे दिए हैं। और अब यहाँ पे सभी पॉइंट्स हम वर्टिकली ऊपर प्रोजेक्ट करेंगे और बेस से सभी पॉइंट्स हॉरिजॉन्टली प्रोजेक्ट करेंगे और फ्रंट व्यू बनाएंगे। जब हम फ्रंट व्यू बनाएंगे तो वहां पे एक्सिस पैरेलल टू एचपी आ जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में कंडीशन लिखा था लास्ट में कि एक्सिस पैरेलल टू एचपी, तो वो कंडीशन फ्रंट व्यू में आने वाला है। तो ये देखिए सभी पॉइंट्स को हमने प्रोजेक्ट कर लिया है। ये ए का प्रोजेक्टर और यहाँ पे नीचे से ए का प्रोजेक्टर यहाँ पे मिल रहा है, तो ये हो गया, हम इसको नाम दे देंगे ए वन डैश। Then ये बी का प्रोजेक्टर यहां से आ रहा है, बी का प्रोजेक्टर यहां पे हम नाम दे देंगे that is B one dash. फिर ये सी और यहाँ पे सी दोनों यहाँ पे मिल रहे हैं, फिर ये हो जाएगा सी वन डैश। इस तरह से हम सभी पॉइंट्स को यहाँ पे मार्क कर लेंगे और यहाँ पे हमने फिलहाल डैश दिया नहीं है, लेकिन आगे चल के हम सभी में डैश दे देंगे और ओ और पी जो एक्सिस के पॉइंट्स है वो भी हम यहाँ मार्क कर लेंगे। तो हमने सभी को मार्क कर लिया है। और अब यहाँ पे आउटर पॉइंट्स हमें ज्वाइन करना है, तो पहले जनरेटर और फिर बेस, ऐसा पूरा हमें ड्रॉ करना है। लेकिन बेस की अगर बात करें तो बेस हमें पूरा दिखने वाला है क्योंकि प्रोजेक्टर जो है वो नीचे से आ रहे हैं। अगर प्रोजेक्टर नीचे से आ रहे तो नीचे का बेस पूरा दिखाई देगा, तो बेस भी हमें पूरा डार्क करना है क्योंकि जब हम नीचे से देखते हैं तो देखो ये जो बेस है वो पूरा दिखाई दे रहा है। तो बेस हमें डार्कली यहां पे ज्वाइन करना है और ये बेस को ज्वाइन करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, आप चाहे तो फ्रेंच कर्व का यूज करो या तो आप फ्री हैंड ज्वाइन करो, लेकिन फ्रेंच कर्व का यूज करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, काफी स्मूथ कर्व बनेगा। तो ये हमने बेस बना लिए हैं और अब यहाँ पे हम साइड जो जनरेटर्स है वो हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे और वो हम डार्क कर लेंगे। तो ये देखो ये हमने ऊपर का जनरेटर और ये नीचे का जनरेटर हमने ये बना लिए। और अब लास्ट में हम एक्सिस बनाएंगे, O one dash P one dash ऐसा वो एक्सिस रहेगा और वो line dot line dot line ऐसा हमें शो करना है। तो ये हम एक्सिस बना रहे, सभी में डैश देने का रह गया तो वो अब हम यहाँ पे डैश दे देंगे और इस तरह से फाइनली ये सॉल्यूशन कंप्लीट हो जाएगा। तो क्वेश्चन में जो भी कंडीशंस दिए थे वो कंडीशंस यहाँ पे सेटिस्फाइड हो रही है। क्वेश्चन में लिखा था cone has one of the generator on VP, तो ये देखिए जनरेटर ऑन वीपी है। और क्वेश्चन में लास्ट में ये लिखा था कि एक्सिस पैरेलल टू एचपी, तो ये देखिए एक्सिस पैरेलल टू एचपी है। और इस तरह से ये पूरा सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये आपको अपनी ड्राइंग बुक में भी ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। ये था आज का projection of solid का प्रॉब्लम नंबर 13। इसके पहले के 12 प्रॉब्लम्स के भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले वीडियोस में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.